त्रिभुज ए सी बी लीजिए जिसका कोण सी समकोण है। तो हमेशा समकोण त्रिभुज में कौन सा कोण समकोण है वो आपको बता देगा। तो कोण सी समकोण है। अब ए बी बचा तो ए अगर यहाँ लेते हैं तो बी यहाँ लेंगे, या अगर बी यहाँ ए यहाँ लेते हैं तो बी यहाँ लेंगे, बट सी की जगह ए नाइन्टी की जगह पे सी ही रहेगा, क्योंकि सवाल में कह रहा है कौन सी समकोण है, जिसमें ए बी ट्वेंटी नाइन है, तो ए बी ये ट्वेंटी नाइन है इकाई, और बी सी तो बी सी कितना है इक्कीस इकाई है ना, और angle A B C, A B C बोले तो एंगल बी थीटा है, तो एंगल बी कितना है थीटा, ठीक है। तो मतलब हमें इस कोण के व्यू से सवाल बनाना है, जिस न्यून कोण को थीटा कहते हैं उसी न्यून कोण के व्यू से हमें सवाल बनाना होता है। तो, तो दिखाइए कि sine square theta plus cos square theta बराबर एक, और क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है cos square theta minus sine square theta बराबर इकतालीस बट्टा आठ सौ इकतालीस। तो ठीक है, चलिए सबसे पहले हम लोग पहला और दूसरा दोनों को बनाएंगे, लेकिन इसमें एक भुजा नहीं मालूम है, तो थीटा के सामने वाली भुजा को कहते हैं पी, परपेंडिकुलर, ठीक है, लंब, और थीटा के और नब्बे के सामने वाली भुजा को कर्ण कहते हैं, हाइपोटेनियस, और जो रिमेनिंग बाकी बचा उसको क्या कहते हैं बेस, आधार। तो मीन्स आपको एच और बी पता है, पी नहीं पता है, तो पी निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे, तो लिखेंगे चूंकि पी बराबर क्या होता है formula, root under h square minus b square, ठीक है। तो एच कितना है, एच है नब्बे के सामने वाली भुजा, तो है ट्वेंटी नाइन माइनस बी, बेस कितना है ट्वेंटी वन स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा उनतीस का स्क्वायर हो जाएगा आठ सौ इकतालीस और इक्कीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ इकतालीस, ठीक है। तो P बराबर कितना आ गया हमें रूट अंडर चार सौ, और चार सौ का वर्गमूल निकालेंगे तो आ जाएगा बीस इकाई, तो हमें P भी मालूम चल गया बीस, ठीक है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर एक में, क्या सिद्ध करना है, दिखलाइए मतलब सिद्ध कीजिए, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है, sine square theta plus cos square theta बराबर एक। तो साइन के लिए क्या अनुपात यूज करते हैं, पी बाई एच, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दीजिए। कॉस का क्या होता है अनुपात, बी बाई एच, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दीजिए, बराबर एक। अगर दोनों पक्ष लेके चल रहे हैं तो आप पीछे या डालेंगे, पी का वैल्यू कितना है, तो पी आपको पता है बीस बटे एच कितना मालूम है ट्वेंटी नाइन, स्क्वायर लगाइए। फिर बी कितना है, तो बी हमें मालूम है ट्वेंटी वन बाई एच, तो एच है ट्वेंटी नाइन, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगाइए, इज इक्वल टू वन, और तो बीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार सौ, और उनतीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ आठ सौ इकतालीस, प्लस चार सौ इकतालीस हो जाएगा इक्कीस का स्क्वायर और उनतीस का स्क्वायर हो जाएगा आठ सौ इकतालीस बराबर वन। आप यहाँ पर दोनों का एलसीएम निकालिए तो आठ सौ इकतालीस का एलसीएम ले लेंगे तो आठ सौ इकतालीस ही आएगा, एक बार में कटेगा तो चार सौ एक का चार सौ, आठ सौ इकतालीस एक का आठ सौ इकतालीस तो एक आया तो चार सौ इकतालीस एक का चार सौ इकतालीस बराबर एक। दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना आ गया आठ सौ इकतालीस बट्टे आठ सौ इकतालीस बराबर एक। तो आठ सौ इकतालीस से आठ सौ इकतालीस एक बार में कट जाएगा तो one is equal to one. तो क्या साबित हो गया, एल एच एस बराबर आर एच एस। तो साबित हो गया कि sine square theta plus cos square theta एक होता है, क्योंकि दोनों का वैल्यू बराबर आ गया। ठीक है, अच्छा अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर दो में। दूसरा नंबर में क्या कह रहा है, cos square theta minus sine square theta बराबर इकतालीस बट्टे चार सौ इकतालीस। यही साबित करना है हमें। चलिए हम यहाँ पर एल एच एस ले लेते हैं, left hand side, cos square theta minus sine square theta. जब बड़ा अमाउंट रहे तो दोनों पक्ष को नहीं आगे बढ़ाना है, किसी एक पक्ष को ही बढ़ाना है। ठीक है, तो एल एच एस को हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं। कॉस के लिए क्या लिख सकते हैं, बी बाई एच, स्क्वायर है तो स्क्वायर, साइन क्या है पी बाई एच, स्क्वायर लगा दीजिए और मान बैठा दीजिए। तो बी कितना मालूम है, तो बी पता है ट्वेंटी वन बाई एच, तो एच है ट्वेंटी नाइन, स्क्वायर लगाइए। पी तो थीटा के सामने वाली भुजा बीस, एच तो नब्बे के सामने वाली भुजा, स्क्वायर, इक्कीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ इकतालीस, उनतीस का हो जाएगा आठ सौ इकतालीस और बीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ, उनतीस का स्क्वायर हो जाएगा आठ सौ इकतालीस। दोनों में एलसीएम ले लेंगे तो आठ सौ इकतालीस एलसीएम आ जाएगा, आठ सौ इकतालीस एक का एक तो एक बार में, तो चार चार सौ इकतालीस एक का चार सौ इकतालीस, आठ सौ इकतालीस से एक बार में लगेगा भाग, तो एक आया भागफल, तो एक से गुना कीजिएगा तो चार सौ एक का चार सौ, घटा देंगे तो कितना आ जाएगा इकतालीस बट्टे आठ सौ इकतालीस। तो हम लोग लिए थे एल एच एस और क्या आ गया इकतालीस बटा आठ सौ इकतालीस आर एच एस आ गया, है ना। तो इससे क्या साबित हुआ, एल एच एस बराबर है आर एच एस। ओके, एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण बी नब्बे डिग्री, ठीक है, कोण बी का मान कितना दिया नब्बे डिग्री। यदि <clears throat> टेन ए बराबर एक तो सत्यापित कीजिए कि two sine A into cos A बराबर एक। मतलब सवाल में कह रहा है कि एक समकोण त्रिभुज है, ठीक है, तो एक समकोण त्रिभुज ले लीजिए। इस समकोण त्रिभुज में नब्बे कौन सा कोण है, तो कह रहा सवाल एंगल बी। तो एंगल बी सबसे पहले आप जो एंगल 90 डिग्री दिया हो उसे बैठा दीजिए, फिर आपकी मर्जी। अगर ए यहाँ लेते हैं तो बी यहाँ है, सी आ जाएगा। अगर ये ए यहाँ लेंगे तो बी तो है ही यहाँ, सी यहाँ आ जाएगा। ठीक है, तो ए बी सी समकोण त्रिभुज भी हो गया और कोण भी 90 डिग्री भी हो गया। अब दिया हुआ सवाल में टेन ए बराबर एक, तो मीन्स न्यून कोण, किस न्यून कोण के व्यू से सवाल बन रहा है, ए, तो ए के न्यून कोण के व्यू से सवाल हमें बनाना है। ठीक है, तो ये दिया गया है टेन ए बराबर एक। ठीक है, तो टेन, टेन बराबर होता क्या है, P by B. T tan A बराबर क्या अनुपात होगा, पी बाई बी बराबर एक, और नीचे कुछ नहीं है तो क्या मालूम है हमें, एक। इट मीन्स पी का वैल्यू भी हमें मालूम हुआ एक और बी का भी वैल्यू मालूम हुआ एक। ठीक है, और एच नहीं मालूम है तो सबसे पहले हम लोग एच मालूम कर लेंगे। लिखेंगे चूंकि <clears throat> इस ए के सामने वाली भुजा पी एक और बी भी एक और 90 के सामने वाला जो एच होता है हाइपोटेनियस वो हमें नहीं मालूम है, तो पहले मालूम कर लेंगे। लिखेंगे चूंकि एच बराबर क्या होता है, P square plus B square, तो रूट अंडर पी का वैल्यू कितना है, तो पी है एक, एक स्क्वायर, बी कितना है, तो बी भी है एक, एक स्क्वायर, रूट अंडर एक का स्क्वायर हो जाए एक और एक का स्क्वायर एक, जोड़ देंगे तो हो जाएगा रूट अंडर दो, तो एच का मान आ गया रूट टू। अब जो कह रहा है हम सत्यापित करने के लिए, प्रूफ करने के लिए कि सिद्ध कीजिए कि ये दोनों बराबर है, तो आ जाइए लिख लेते हैं, सिद्ध करना है। ठीक है, क्या सिद्ध करना है, two sine A into cos A is equal to one, ये हमें साबित करना है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले अनुपात लगाइए, टू इंटू साइन के साथ ए, थीटा कभी गुना में नहीं होता है बट पीछे जो भी नंबर है वो गुना में होता है, तो टू इंटू साइन, तो साइन का वैल्यू ये अनुपात क्या होता है, पी बाई एच, इंटू है तो इंटू डाल दीजिए, कॉस बी बाई एच बराबर एक। ठीक है, तो अब सवाल उठता है यहाँ पर कि पी बाई एच और बी बाई एच किस किस भुजा को, साइड को लिया जाए, तो यहाँ पर क्या है ए, तो ए के व्यू से लेंगे, तो ए के व्यू से पी कौन है एक, यहाँ लिखे भी हुए हैं, और बी एक, और एच तो रूट टू है ही, तो पी हमें मालूम है वन और एच मालूम है रूट टू, बी तो बी भी पता है एक और एच है root two is equal to one, तो टू वन ज़ा टू, और रूट दो गुने रूट दो कितना हो जाएगा रूट चार, और चार का वर्गमूल दो ही आएगा, तो मतलब root two into root two two बराबर वन, दो से दो एक बार में कैंसिल, तो फाइनली क्या आ गया one is equal to one. इसीलिए हमें क्या मालूम हुआ कि एल एच एस बराबर है आर एच एस, हो गया सत्यापित। ठीक है।
त्रिभुज ओ पी क्यू में कोण पी समकोण है, तो कोण पी समकोण है तो नब्बे वाली जगह पे पी बैठा दीजिए, ठीक है। और ट्रायंगल का नाम क्या है, ओ पी क्यू। तो आपको हमेशा समकोण त्रिभुज में कौन सा कोण नाइन्टी है वो बता देगा, बाकी अब आपकी मर्जी। अगर ओ यहाँ लेते हैं हम तो पी यहाँ है, क्यू यहाँ आ जाएगा। अगर पी यहाँ है, ओ यहाँ लेते हैं तो क्यू यहाँ डाल देते हैं। दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं आप, इंटरचेंज कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे, बट नाइन्टी की जगह पर पी ही रहेगा। अब दिया हुआ सवाल में ओ पी सात सेंटीमीटर है, तो ओ से पी का वैल्यू दिया हुआ सात centimetre. O Q minus P Q, ये ओ क्यू कितना है पी क्यू कितना नहीं मालूम है, बट दोनों का डिफरेंस मालूम है कि एक है। ये दिया गया है O Q minus P Q बराबर एक सेंटीमीटर है ना। तो क्या इसे हम लिख सकते हैं ऐसे, O Q is equal to one और ये पी क्यू इधर जाएगा तो माइनस है तो प्लस पी क्यू हो जाएगा ना, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट। तो ये हमें ओ क्यू बराबर कितना मालूम हो गया, one plus P Q, okay. तो सिद्ध कीजिए कि साइन क्यू बराबर सात बटा पच्चीस और कॉस क्यू बराबर पच्चीस बटा चौबीस बटा पच्चीस। तो ये तो तभी साबित कर पाएंगे ना जब हमें तीनों साइड तीनों भुजा मालूम होगा तब। तो ठीक है, हम लोग लिखते हैं पाइथागोरस प्रमेय अप्लाई कर दीजिए। चूँकि कोण P बराबर 90 डिग्री, जब कोण P 90 है तो इसीलिए क्या लग जाएगा पाइथागोरस प्रमेय, तो ले देंगे पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय क्या है, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, यही ना है पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। तो लंब कौन हो, कर्ण कौन हो गया, नब्बे के सामने वाली भुजा, तो ओ क्यू। लंब कौन हो गया, तो इसमें से लंब आप किसी को भी चाहें तो ले सकते हैं। ये वैसे यहाँ सवाल में क्यू यहाँ है, न्यून कोण क्यू, तो क्यू को अगर हम यहाँ पर क्यू के व्यू से बनाएंगे तो सामने वाली भुजा ये पी होगी, मीन्स लंब ओ पी होगा, आधार पी क्यू, ठीक है। तो क्या इस ओ क्यू की जगह पर वन प्लस पी क्यू लिखा जा सकता है? हाँ, ओ क्यू बराबर वन प्लस पी क्यू है, आगे डेरिवेशन से लाए हैं हम लोग। तो इस ओ क्यू की जगह पे लिख देंगे वन प्लस पी क्यू और स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दीजिए। ओ पी का वैल्यू पता है सेवन, पी क्यू नहीं पता है तो पी क्यू ही रहेगा। अब तो ये बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, तो A square plus two A B, तो टू इंटू ए है वन इंटू बी, तो बी है P Q plus B square, तो बी है पी क्यू स्क्वायर, ठीक है, बराबर सात का स्क्वायर उनचास और प्लस पी क्यू स्क्वायर। तो आप देख रहे हैं पी क्यू स्क्वायर बराबर की बाईं तरफ भी है और पी क्यू स्क्वायर बराबर के दाईं तरफ भी है, और हमें मालूम है कि बराबर के बाईं तरफ और दाईं तरफ समान संख्या और समान चिन्ह हो तो कैंसिल हो सकता है, मतलब दोनों घट गया एक दूसरे से।
एक का स्क्वायर एक, दो गुने P Q two P Q is equal to उनचास। तो टू पी क्यू बराबर कितना आ जाएगा उनचास, और ये वन इधर जाएगा तो माइनस वन। तो हमें फाइनली पी क्यू का वैल्यू कितना आ गया फोर्टी एट, और इंटू में टू है तो वो बाई में आ जाएगा, दो एक का दो, दो चौबीस अड़तालीस। तो पी क्यू बराबर कितना आ गया ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो पी क्यू मालूम हो गया ट्वेंटी फोर। जबकि क्वेश्चन फर्स्ट कह रहा है कि ओ क्यू क्या होगा वन प्लस पी क्यू, तो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं समीकरण एक से ओ क्यू बराबर वन प्लस पी क्यू। तो ओ क्यू बराबर वन प्लस पी क्यू कितना है, तो पी क्यू है ट्वेंटी फोर, और तो ओ क्यू का वैल्यू कितना आ गया ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, तो हमें क्या कह रहा था सवाल कि सिद्ध कीजिए कि साइन क्यू बराबर इतना कॉस क्यू बराबर इतना होगा। तो ठीक है, अब लगा देते हैं हम लोग यहाँ पे अनुपात लिखेंगे। अब साइन क्यू बराबर, तो साइन क्यू बराबर पी बाई एच, तो आपको पी किधर से लेना है, तो क्यू के क्यू के व्यू से, तो सामने वाली भुजा पी कहलाती है, तो पी कितना है सात और एच नब्बे के सामने वाला, तो अभी तो निकाले ना ओ क्यू कितना आया हुआ ये ट्वेंटी फाइव, तो लिख सकते हैं यहाँ ट्वेंटी फाइव हो गया साबित, प्रूफ्ड, ये वाला साबित। फिर कॉस क्यू, तो देखिए कॉस थीटा कॉस क्यू है, सॉरी कॉस क्यू बराबर, तो क्यू कॉस बराबर होता है बी बाई एच, तो क्यू के हिसाब से सामने वाली भुजा पी, तो ये रिमेनिंग बी हो गया, ये ट्वेंटी फोर और एच नब्बे के सामने वाली भुजा चौबीस, तो आ गया चौबीस बटा पच्चीस, तो ये भी साबित। यदि त्रिभुज ए बी सी में एंगल ए और एंगल बी न्यून कोण है, न्यून कोण मतलब वै, वैसे कोण जो 90 डिग्री से कम होते हैं और 0 डिग्री से ज़्यादा होते हैं, न्यून कोण कहलाते हैं। तो ए और बी न्यून है, तो ये वाला एंगल तो 90 से ज़्यादा दिख रहा है, मीन्स ए और बी ये दोनों एंगल क्या है, न्यून है, मतलब 90 से कम है। ठीक है, और साइन ए बराबर साइन बी है, तो सिद्ध कीजिए कि एंगल ए, ये दोनों एंगल, एंगल ए और एंगल बी बराबर है, तो ये हमें साबित करना है एंगल ए बराबर एंगल बी। तो ट्रायंगल का नाम क्या था ए बी सी, तो ए और बी तो यहाँ ले चुके हैं, बचा सी। ठीक है, <clears throat> तो हमें सिद्ध करना है एंगल ए बराबर एंगल बी, ये आपको सिद्ध करना है, एंगल ए बराबर एंगल बी। देखिए इसमें एक रचना की ज़रूरत है, क्योंकि जितने भी त्रिकोणमितीय अनुपात हम अप्लाई करेंगे वो तो समकोण त्रिभुज में करेंगे, तो ये ये तो समकोण त्रिभुज नहीं है, सब समकोण त्रिभुज नहीं है, तो एक रचना में क्या करते हैं, सी से सी डी लंब डाल देते हैं, सी से सी डी लंब डाल देते हैं ए बी पर। तो इसे आप लिख भी सकते हैं या नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, लिख देते हैं। रचना में क्या किए, सी से सी डी लंब ए बी पर डाला, ठीक है। अब आ जाइए हमें जो सिद्ध करना है वहाँ। अच्छा, ये दिया गया में है साइन ए बराबर साइन बी, इसे हम यूज़ करेंगे आगे। अब जब लंब डाल दिए तो ये क्या हो गया, एक समकोण त्रिभुज हो गया। ए डी सी भी समकोण है और इसे देखा जाए बी डी सी भी एक समकोण त्रिभुज है। तो यहाँ क्या है, साइन ए, तो ए के व्यू से साइन ए इसी ट्रायंगल में आएगा, तो त्रिभुज ए डी सी में आ जाते हैं। सबसे पहले त्रिभुज ए डी सी में, ए डी सी में क्या लिखेंगे, साइन ए बराबर, तो इस ट्रायंगल में ए डी सी में ए के हिसाब से सामने वाली भुजा पी, तो पी हो गया C D, C D by H, तो एच कौन हो गया ए सी, ए सी नब्बे के सामने वाली भुजा कर्ण ए सी, ठीक, इक्वेशन फर्स्ट। अब हमें चाहिए साइन बी, तो साइन बी कहाँ से, तो इस ट्रायंगल में आ जाएगा, बी के सामने वाली भुजा ये हो जाएगा पी और नब्बे के सामने वाली भुजा ये हो जाएगी कर्ण, बी सी हो जाएगा कर्ण। तो फिर त्रिभुज बी डी सी में क्या लिखेंगे, साइन बी बराबर, तो साइन बी बराबर बी के व्यू से पहले अनुपात क्या होता है पी बाई एच, तो थीटा के सामने वाली भुजा पी, तो पी हो गया सी डी बाई एच, तो एच हो गया हाइपोटेनस, तो डी नब्बे डिग्री है, नब्बे के सामने वाली भुजा बी सी, ठीक है। अच्छा, ये इसको हम लोग अल्प विराम देते हैं प्रश्न से। अब प्रश्न से हमें क्या मालूम है, साइन ए बराबर साइन बी, तो लिखिए साइन ए बराबर साइन बी, ठीक है। तो समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से साइन ए बराबर हमें मालूम है सी डी बट्टा ए सी, तो साइन ए की जगह पर इसका वैल्यू पुट कर सकते हैं, सी डी बट्टे ए सी बराबर है तो बराबर डाल दीजिए। साइन बी बराबर, तो साइन बी बराबर समीकरण दो से हमें मालूम है सी डी बट्टा बी सी, ठीक है। और आपको पता है कि जब दो भिन्न बराबर हो और अंश से अंश अगर कट रहा है तो आप काट सकते हैं, एक बार में कट गया, ठीक है। अगर दो भिन्न बराबर है और अगर अंश से अंश कट रहा है तो कैंसिल कर सकते हैं, और हर से हर अगर कैंसिल हो रहा है तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो क्रॉस गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बी सी एक का बी सी और ए सी एक का ए सी, ठीक है। तो अब, अब याद कीजिए Class9th में क्या आप पढ़े थे कि किसी भी ट्रायंगल में, किसी भी ट्रायंगल में अगर ये साइड सबसे बड़ा है तो सामने वाला कोण सबसे बड़ा होगा, अगर ये साइड सबसे छोटा है तो ये सामने वाला कोण सबसे छोटा होगा, अगर कोई दो साइड बराबर है तो सामने वाला कोण भी बराबर होगा। तो वही बात तो यहाँ बी सी बराबर ए सी आ गया, तो बी सी बराबर ए सी, जब ये दोनों बराबर है तो इसके सामने वाला ये कोण और इसके सामने वाला ये कोण भी बराबर होगा। तो अतः हम लोग कह सकते हैं बी सी के सामने का कोण है एंगल ए और ए सी के सामने का है एंगल बी, तो ये दोनों कोण भी बराबर होगा, ठीक।